यहां पर बहुत बड़ी इंफर्मेशन यहां पर बहुत बड़ी इंफर्मेशन आ रही है बी एचे एल रिकूर्ट्मेंट जो इंजिनरिंग ट्रेनी एंग्जेकुटिव ट्रेनी एचार और फाइनेंस 2019 के लिए होने वाला था सबसे पहले तो बता दें आपको कि उसकी डेट्स कंफर्म हो चुकी है 25 और 26 में जो की कुछ लोगों को डाउट लग रहा था क्योंकि अभी तक बीएचे ल की तरफ से कोई इंफर्मेशन यहां पर नहीं दी जा रही थी कि क्या एक्जाम होगा या नहीं होगा तो सबसे बड आया गया था शेडियूल के बारे में कि 25 और 26 मई को ही एक्जाम होगा किस किस ब्रांच का किस दिन एक्जाम होगा वो वेबसाइट पे डाल दिया गया है और दूसरी बात अभी अभी जिस भी एस्पिरेंट ने इस एप्लाइट इस एक्जाम के लिए अप्लाइट कि होंगे किस section में कितनन अमबर of questions होंगे तो वो भी BHEL ने reveal कर दिया है आईए देख लेते हैं उसको साक्षाथ देख लेते हैं उसको बिल्कुल जो हमें एक email के त्रूँ एक link मिला है उसमें वेचल ने क्या दिखाया है तो देखिए आप लों के पास email आया होगा अपना email का inbox जैसी आप उस mail के inbox पे click करेंगे, आपको इस तरीके का एक platform दिखाए देगा, एक dashboard दिखाए देगा, इसमें आप sign in पे click करें, देखे उसके बाद आपका जो एक mock test का एक platform खुलता है, देखे उसमें किस तरीके से आपको information दी गई है, तो देखे सबसे पहले आपको यहाँ प next पे click करें, और उसके बाद आप यहाँ पर अपनी official language select कर सकते हैं, इसका मतलब आपको exam में official language select करने का बौका भी मिलेगा, आप यहाँ पर terms and conditions को accept कीजिए, और I am ready to begin को click जैसे ही आप करेंगे, तो आपका एक नया page खुल के आएगा, जिसमें आपको exam के बारे में, किस discipline मे यहाँ से पता चलेगा, तो देखें, जैसे ही आप ready to begin को click करेंगे, आपके उपर इस तरीके का एक platform नजर आएगा, एक dashboard नजर आएगा, जिसमें charge sections आपको नजर आएगे, discipline of questions, questions जो आपके discipline में से आएगे, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, side में जाके आप देख सकते है 120 questions है, पूरे 120 questions है, reasoning section में आप जाके देख सकते हैं, कि आपके पास 50 questions है, आपके पास general knowledge के 20 questions है, और आपके पास general English के 50 questions है, तो अगर मैं आपको जाके बताओ, इन total 4 sections में आपके पास 240 questions है, 240 questions है, ध्यान रखेगा 240 questions है, in 150 minutes, यह एक बहुत ही महत्तपुर्ण information जो BHL ने अपने, इन्होंने सामने लाए हैं, कि 240 questions आपके सामने होंगे, 120 आपके पास engineering discipline के question होंगे, आपके पास reasoning के 50 questions होंगे, GA के 20 questions होंगे, और reasoning, English, English, general English के आपके पास 20 questions होंगे, total आपके पास 240 questions होंगे, जो आपको 150 minutes, यानि कि 2 hours and 30 minutes में solve कर रहे होंगे, तो basically इसी के according अपनी त 5-6 दिन, 5-6 दिन आपके पास समय होंगे, इसी के according अपनी preparation कीजिए, और आप इन चीजों को ध्यान रखे कि कि किस exam की weightage जादा है, किस section की weightage जादा है, आपके discipline के total 120 questions होंगे, 50% आपका discipline के questions होंगे, reasoning और English के आपके पास 50 questions होंगे, और general knowledge के आपके पास 20 questions होंगे, तो all the best for your examination, और आपका admit card बगर है कि जो information होंगे, आपको कहां पर आपका examination होगा, वो आपका admit card में आपको दिया जाएगा, गवी जो दिन में जो एक notice आया था, उसमें ये लिखा गया था, कि आपके admit card जो है, वो upload किये जा रहे है, जैसे ही आपको admit card मिलेगा, आपको अपने admit card की, अपने जगे की, अपने timing की location की, उन सब की information भी आपको मिल जाएगे, लेकिन जो बहुत ज़रूरी information यहाँ पर है, वो फिर से मैं एक बार आपको बतादू कि 240 questions total है, 150 minutes में, ठीक है, जिसमें से आपके अपने discipline के, अपने technical discipline के, अपने HR discipline, finance discipline के, आपके total 120 questions है, reasoning और English के 50 questions each है, और general knowledge के 20 questions है, तो total आपके पास 240 questions है, 150 minutes में, तो उसके according अपने preparation कीजिए, और आगे देखते जाएए, किस तरीके से आपको जो admit card मिलेगा, उसमें आपको अपने center की, अपने timing की information आपको मिल जाएगी, तो thank you, all the best for your exam, बहुत अच्छे से preparation कीजेगा, बहुत opportunity that BHL has provided you for the management trainee and the executive trainee and the engineering trainee this time, so all the best for your preparation, thank you, हमारे साथ बने रहिए, हमापको और information देते रहेंगे, इसी तरीके से जो और exams आएँगे उनके बारे में, so all the best and have a nice day.